Welcome friends to thenewcamera dot com channel. और अभी अभी मेरे सब्सक्राइबर का एक कमेंट आया था, वो परेशान थे कि भैया सर ये लेंस के ऊपर जो नंबर्स लिखे रहते हैं वो क्या चीज़ है, आप मुझे बताओ, I am not able to understand, ये एम एम में क्या लिखा रहता है। सो, यहाँ पर मैं बहुत सिंपल तरीके से आपको बता रहा हूँ। फॉर एग्जांपल आपने कोई भी नया कैमरा खरीदा या आपके पास कोई भी नया कैमरा आता है, so let me tell you कि ये देखो लेंस के ऊपर जो भी चीज़ें लिखे रहती हैं उसे पढ़ना बेहद आसान है। आपने एक लेंस को क्रैक कर लिया, आपने इस एक लेंस के ऊपर लिखी हुई चीज़ें पढ़ ली, बाद बाकी सारी जो लेंसेस है उसके ऊपर क्या ही एम एम में लिखा है, क्या ही चीज़ें लिखी वो आप आराम से पढ़ सकते हो। हाँ, एक दो चीज़ें ऐसे रहती है जैसे हर एक कंपनी की थोड़ी डिफरेंट रहती है, तो उस पर आपने थोड़ा सा ध्यान देना है। फॉर एग्जांपल अगर आप ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन की बात करो तो निकॉन उसके लिए we are use करते हैं और कैनन उसके लिए I S use करते हैं। सिमिलरली यहाँ पर कुछ एक चीज़ें जो रहेंगी डिफरेंट रहेंगी, बट 70 से 80% जो चीज़ें लिखे रहती है लेंस के ऊपर, आपने एक लेंस के ऊपर पढ़ना ठीक से सीख लिया तो आप बाकी सारी लेंसेज के ऊपर वो क्या सारी चीज़ें लिखी रहती है वो अच्छी तरीके से समझ जाओगे विदाउट ए डाउट। मैं एक लेंस को आपको चलो दिखाता हूँ। यहाँ पर देखो मैंने Z30 की किट लेंस होल्ड करी और सबसे पहले कोई भी बंदा खरीदता है अपना कैमरा तो जनरली वो क्या करते हैं कि अपने किट लेंसेज के साथ कैमरा खरीदते हैं। So you can see the Z thirty is is on my hand with its kit lens, ठीक है। अब इस किट लेंस में यहाँ पर आपको अच्छा से दिखेगा, यहाँ पर आप देखो इस किट लेंस पे क्या लिखा हुआ है, Z से शुरुआत है, Z के बाद DX लिखा है। अब Z के बाद जो DX लिखा है इसका मैं आपको एक एक करके अच्छी तरीके से चीज़ें समझाता हूँ। The first thing is Z means this is the camera जो है इसमें Z mount है और ये जो माउंट है जिसमें हमें लेंस लगानी रहती है इसे Z mount कहते हैं। ना उसके बाद इसमें देखो DX लिखा हुआ है। What does it mean by DX? वैसे हर एक ब्रांड की अपनी डेजिग्नेशन रहती है। DX मतलब कि ये क्रॉप सेंसर बेस्ड कैमरा है, ठीक है। कैनन रहेगा तो उसमें EFS लिखा रहेगा, कैनन का अगर क्रॉप सेंसर बेस्ड लेंस रहेगी, और अगर full frame sensor based lens रही तो उसमें EF cannon में लिखा रहेगा और इसमें FX। तो इसमें आप देखो DX के बाद क्या लिखा हुआ है, DX के बाद पढ़ो, DX के बाद लिखा है 16 टू 50 mm। अब ये 16 टू 50 mm क्या बला, इसी को लेके कई लोग, कई भाई बंधु कंफ्यूज रहते हैं, उसके बारे में आपको थोड़ी सी क्लैरिटी दे दूं। देखो 16 टू 50 mm जो है इसकी फोकल लेंथ या फोकल रेंज है, ठीक है, इस कैमरे की। मैं आपको दिखाता हूँ कि इस समय ये जो कैमरा है आप देखो ये 16 mm पे, 16 mm पे जो मैं अभी शूट कर रहा हूँ वो भी लेंस 16 mm पे, यानी कि जो कवरेज रहेगी वो काफ़ी वाइड रहेगी। आप देखो यहाँ पर इस कवरेज को जूम करना है तो 16 से 50 mm पे आप ऐसे मूव करके इस लेंस को अपने डिजायर्ड फोकल लेंथ पे ले जा सकते हो, यानी कि इससे जूम हो रही है और इससे जूम आउट हो रही है। तो देखो मैं अभी एक एग्जांपल दिखाता हूँ कि जिस तरह से अभी 16 mm पे वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है, अभी इसे मैं जूम करता हूँ, then you will see the difference, ठीक है। यहाँ पर आप बहुत अच्छी तरीके से देखोगे कि कितनी अच्छी तरीके से इसमें क्रॉप होती है और this is equivalent to 50 mm। जिस तरह से मैंने आपको दिखाया था ये 16 mm पे, ठीक है। और अगर आप इसे जूम इन करते हो एट नो this is, अभी जो वीडियो शूट हो रही है मेरी ये 50 mm के इक्विवेलेंट फोकल लेंथ पे हो रही है और इसे मैं जूम आउट करके फिर 16 mm पे ले जाता हूँ। अभी आप देखोगे कि किस तरह से यहाँ पर आपकी फ्रेम जो है, आपकी कंपोजिशनल फ्रेम जो है वो और वाइड हो जाती है, जैसे मैं इसे जूम आउट कर रहा हूँ। Now this is at 16 mm, ठीक है। तो आपको अच्छी तरीके से अभी समझ आ चुका होगा कि फोकल लेंथ जो है ये आपको वो रेशियो दर्शाता है। 16 से 50 mm का एक रेंज है जहाँ पर 16 mm पे आपकी एक अच्छी खासी वाइड कवरेज हो रही है और 50 mm पे क्रॉप्ड। अब देखो बातें यहीं नहीं ख़त्म हो जाती कि सिर्फ मुझे फोकल लेंथ फोकल रेंज समझ आ गई तो भैया मैंने जंग जीत ली, नहीं, उसके बाद की जो एक्चुअल जंग है बाकी है। उसके बाद जो आपको जूम या मैग्निफिकेशन रेशियो है एक लेंस की वो समझनी है और उसके साथ एसोसिएटेड अपर्चर रेंज, ठीक है। चलो अभी मैं आपको ये लेंस दिखाता हूँ, आप मुझे आप मुझे बताओ कि यहाँ पर मैग्निफिकेशन रेशियो कहाँ है। जस्ट जो आपकी 15 mm ख़त्म होती उसके बाद आप देखोगे मैग्निफिकेशन रेशियो लिखी हुई है और मैग्निफिकेशन रेशियो इस लेंस की है वन इस टू थ्री। अगर ये magnification ratio one is to two रहती तो हम इसे माइक्रो लेंस की श्रेणी में रख सकते, बट क्योंकि वन इस टू थ्री है, आपकी जो भी सब्जेक्ट जिस तरह से आंखों से दिखती है उसका one is to third proportion ये अपने अंदर लेगी, ठीक है। और अगर वन इस टू टू या वन इस टू वन यानी कि लाइफ साइज माइक्रो इमेजेस ये कैप्चर कर दी तो इस लेंस के अंदर माइक्रो डेजिग्नेशन ऑटोमेटिक आ जाती। बट अभी आप देख सकते हो द लेंस कैप्चर जो मैग्निफिकेशन रेशियो है इसकी माइक्रो मैग्निफिकेशन मैक्सिमम एबिलिटी है वो वन इस टू थ्री है, ठीक है। उसके बाद आप देखोगे वन इस टू थ्री के साथ ही aperture aperture of the lens associated है 3.5 टू 6.3। ये जो रेंज है 3.5 टू 6.3, यहाँ पर आप अगर 16 mm पे रहते हो तो जो आपकी अपर्चर रेंज रहती है वो 3.5 रहती है। और जैसे ही आप इसको अपने जूम इन करते हो कैमरे को और आपकी अपर्चर रेंज भी साइमल्टेनियसली इंक्रीज करते जाती है एज you zoom, और वो रीच कर जाती है 6.3 पे। सो लाइट की लॉस जो होती है जैसे जैसे आप रेज करते हो, जैसे जैसे नंबर यहाँ पर रेज करते हैं वैसे ही लाइट की लॉस भी बढ़ते जाती है। जब आप जब आप सोलह एम एम पे थे लेंस की ऑप्टिक्स एक दूसरे के काफ़ी करीब थी तो लाइट लॉस भी काफ़ी कम हो रही थी। जैसे आप जूम इन करते हो लेंस की ऑप्टिक्स एक दूसरे से अलग होती है, लाइट लॉस इंक्रीज होती है और आपकी अपर्चर रेंज 6.3 पे टच हो जाती है। Now let's talk about the lens. अगर हम सिग्मा की लेंस की बात करें तो जो मैं ये लेंस रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये 16 एम एम है, 16 M M F one point four D C D N. अगर आप इस लेंस की डेजिग्नेशन को देखोगे then you can also use this lens in your Nikon camera.
इस डी सी डी एन के बारे में हम बातें करते हैं। सोलह एम एम तो आपने देख ली, अब इसमें सिर्फ सोलह एम एम क्यों लिखा हुआ है? जिस तरह से आपने कि यहाँ पर आप देख रहे थे सोलह से पचास एम एम की रेंज आपको मिल रही थी और एक अपर्चर रेंज मिल रही थी। यहाँ पर आप देखोगे कि अपर्चर रेंज जो है सिर्फ 1.4 है और जो लेंस की डिजिग्नेशन है वो सोलह एम और जो लेंस का जो फोकल लेंथ है सिर्फ सोलह एम एम लिखा हुआ है, क्योंकि ये प्राइम लेंस है। और ये डिफरेंस होता है प्राइम और जूम लेंसेज में। जूम लेंसेज में आपको जूम रेंज मिलती है, prime lenses single focal length की रहती है, यानी कि आप उसमें जूम इन जूम आउट नहीं कर पाओगे। भैया आपने पैदल चल के या डिजिटल जूम के हिसाब से यूज़ करके जूम इन जूम आउट थोड़ा बहुत करना होगा। डिजिटल जूम यूज़ करने से of course without a doubt आपको थोड़ी बहुत क्वालिटी लॉस होगी। Now let's talk about this prime lens. इस प्राइम लेंस की डेजिग्नेशन में आपको दिखता है सबसे पहले सोलह एम एम, उसके बाद सोलह एम एम यानी कि ये जो अभी वाइड कवरेज आप देख रहे हो सोलह एम एम पे रिकॉर्ड हो रही है। एफ वन पॉइंट फोर अपर्चर यानी कि एफ वन पॉइंट फोर अपर्चर पे ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही है। और अगर आप एफ वन पॉइंट फोर अपर्चर की डेप्थ देखना चाहोगे तो काफ़ी अच्छी ये डेप्थ जनरेट करती है without a doubt. Even I have some amount of background blur despite of the fact कि बैकग्राउंड जो है काफ़ी ज़्यादा क्लोज है मेरे। नाउ वन मोर थिंग कि उसके बाद डीसी और डीएन लिखा हुआ। नाउ डीसी मीन्स यहाँ पर डीसी का मतलब होता है कि ये क्रॉप सेंसर के लिए बनी हुई है, ठीक है। तो आपको एक बात क्लियर हो गई कि जो डीसी लिखा हुआ अपने सिग्मा के लेंस पे, it means it is made for crop sensor camera. और डीएन का मतलब होता है कि ये जो लेंस है स्पेसिफिकली मिररलेस कैमरास के लिए डिजाइन हुई है, ना कि डीएसएलआर के लिए, इसीलिए यहाँ पर डीएन की डेजिग्नेशन दी जाए। तो यहाँ पर देखो जो जो कंपनी से आप एसोसिएटेड होगे, जिस जिस कंपनी के आप लेंस लोगे, वहाँ पर थोड़ी बहुत नेम कल्चर आपकी चेंज होते रहेगी, बट जो मोटा मोटी आपकी फोकल लेंथ है वो आपको सोलह एम एम, बीस एम एम, चौबीस एम एम, पचास, पचासी इस हिसाब से दिखेगी और अपर्चर रेंज आपकी भी उसी हिसाब से दिखेगी। ये स-, ये दो तीन बेसिक चीज़ें आपको क्लियर रहेगी। बाद बाकी कंपनी के हिसाब से लेंस डेजिग्नेशन और उनके जो पर्टिकुलर जो भी वो कैरेक्टर्स यूज़ कर रहे हैं वो चेंज होते रहते हैं, वो आप थोड़ी बहुत अपनी देख सकते हो सर्च करके। सो मोर और लेस आपने एक बार एक लेंस को पढ़ना सीख लिया, एक प्राइम लेंस को, एक जूम लेंस को, तो बाद बाकी आपके लिए वो सारी लेंसेज आसान हो जाती है और आप आराम से सीख सकते हो कि आप जो लेंस लेने जा रहे हो वो किस फोकल रेंज की है, क्या उसमें फीचर्स हैं, नहीं है, और क्या उसकी अपर्चर रेंज है। Thank you very much for being a part of this video. Video कैसा लगा मुझे जरूर बताना। And again at the end of this video, अगर आप नए हो हमारे चैनल में, do consider subscribing to our channel and of course all notification icon को क्लिक करना नहीं भूलना, क्योंकि अगर आप वो ना क्लिक करोगे तो you will miss 99% of our update.